बीचे दिनों मरेपूरा के गौल पारा थाना अंतरगत साहपूर में पुस्पराज और अमन कुमार नामा की युवक की अपराधियों ने गोली मार कर हत्या कर दी थी सत्यकांड के बाद पुलिस के कार्सेली पर लागा थाल सावाल खड़े हो रहे थे वही आज इस सत्यकांड से पुलिस ने परता हटा दिया है जानकारी देते हुए मरेपूरा पुलिस अरिक्षक राजेश को मार ने बताया कि इस कांड के उद्भेदन है तु अनुमंदर पुलिस प्रारिकारी उदा किसुन गंज की निशितु में एक टीम गटित की गई जिसमें पुलिस निलिक्षक सा उदा किसुन गंज थाना देक्ष, जैप्रकास चौधरी गवलपारा थाना देक्ष पुलिस अवर्णिक शक विजय पासवान, पिहारी गंज थाना देख्शावीत कुमार राय, पुलिस सदर अवर्णिक शक सिव कुमार यादव, गुलपारा थाना को सामिल किया गया थ। इस टीम ने सकनी की अनुसंधान एवं मानुवी आसुचना के अधार पर घटना में सरलिप्त अप्राज कर्मियों को छिन्नीत किया और इसी बीच गठित तीम द्वारा चापे माली करते हुए समस्तिपुर के रंजीत मुखिया गुलपारा के डिलेंजन कुमार उष्णिरज बंबं कुमार को वलपारा से गिरफतार किया गया एवं अन्ने तीर अपराधी भागने में सफर हो गया तरलाती एक्रम में इनके पास से दो देसी मस्किट एवं दो कार्थूस साथी तीन मोबाइल बरामत किया गया गिरफतारी के उपरां गिरफतार अविक्तों द्वारा पुस्पराज उर्फ अमनकुमार का हत्या करने की बाद स्विकार की गई S.P. R.A.J.S. कुमान ने बताया कि गिरफटारी के परचात कूछ ताच करने के बाद क्यात हुआ कि मिरितक पुस्पराज उर्फ अमन कुमार आपरादी की किस्म का व्यक्पी था तथा कि गिरफटार कार्मियों के गिरो का सरस्वी था मुनितक पुष्पराज उर्फ अमनकुमार फुरुम में हत्या गेते जगन एकांड में जेल भी जा चुका है मुनितक पुष्पराज उर्फ अमनकुमार इन अभ्युक्तों के साथ कहीं छोड़ी किया था रस्षोड़ी के बाद साहरा माल फुष्पराज पुरस अमन कुमार द्वारा राखकिया गया था जो आपसमें बट्वारा करने के लिए तयार नहीं ऐसी कारण बकड़ाय अभिक्तों और अभीक्तों द्वारा पुसिराज पुर्फ अमन खुमार फोन पर बुला कर माराई करने के पाद बोली मारकर हत्या कर दी गई कि कि एकिष नोबाईश की रात्री में गवलपढ़ा थाना उंतरगत शापूर में शापूर गाउं के पुस्पुराज अमन कुमार की बोली मारकर हत्या कर दी गई किसी ने उसे फोन करके अधिले बुलाया और बाद में उसके संबंद में कोई जांकारी धरवालों को नहीं मिली तो सुबह में निकले तो पदा जला उसकी हत्या होगी है इस संबंद में गवालपड़ा थाना में कांड दर्ज कराया गया और इस घटना के सुचना के पश्चाद मेरे दुवारा अन्वंडल पूलिस पदादिकारी शतीज कुमार के नेत्रुत्र ने इस कांड के सही उद्वेदन और अनुशनान के लिए एक टीम का गठन किया गया इस टीम में गवालपड़ा थाना द्याच के आलादे उद्वार किसंगे थाना द्याच और कुछ हमारे तत्निकी सहयोगी के रूप में जो काम करते हैं उन्हों को संलिक्त किया गया इन लोगों ने इस कांड का बड़ा ही सफल अनुशनान किया और अनुशनान के करम में इ सब्सक्राइब की है इस सोचना के आदार पर इन्हों ने चापामारी का योजन किया और कि 26 तारी को कि उसी गाओं में सचीन रिशीदेव के घर के पास कुछ अप्राद कर्मियों के होने की सुचना पर इन लोग गये वहां पर और उनके घराबंदी करके ग्रफ तीन लोगों को ग्रफतार किये इन लोग के पास से दो बड़े बड़े देशी मास्केट कि प्रामदी हुई है इसी मास्केट का प्रियोग इन लोगों ने उस हत्या में किया था यह पुलिस की अच्छी सफलता है पुरी घटना के जब जनकारी प्राप्त की गई नोगे द्वारा तो यह बात परकास में आया कि मिर्ता कमन कुमार भी अप्रांदी छवी का ही सब्सक्राइब में एक चुरी घटना का अंजाम दिये थे उस चुरी में जो ही माल इन लोगों को मिला था वह अमन राज अपने पास रख लिया इन लोगों ने उन्हें उसको शेर करने के लिए बटवारा करने के लिए बोलते रहे परंत हुआ इसके लिए तैयार नहीं सब्सक्राइब में लोगों नुपकों वेर के वुलाया और वुलागा के लुशे में उसके लिए तैयार